नमस्कार दोस्तों, lead India law associates के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपने Love marriage कर लिया है या आपने Marriage registration करा लिया है, आपकी शादी कोर्ट से रजिस्टर्ड हो गई है, उसके बाद से आपकी चिंता यह है कि आप अपने पेरेंट्स को या आप अपने पत्नी के पेरेंट्स को कैसे इन्फॉर्म करें और किस प्रकार से पुलिस को इन्फॉर्म करें, तो इस वीडियो को देखना बहुत ज़रूरी है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने पेरेंट्स को और पुलिस को इन्फॉर्म कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले यह ज़रूरी है कि जब आपकी शादी लीगली हो जाती है उसके बाद से आप पुलिस को और अपने परिवार को, आप अपने पेरेंट्स को ज़रूर इन्फॉर्म करें, क्योंकि विदाउट इन्फॉर्मेशन अगर चाहे आप लोग बालिग ही क्यों ना हो, लेकिन अगर घर वालों को कोई सूचना नहीं है कि उनकी लड़की गई कहाँ या लड़का उनका कहाँ गया, तो हो सकता है कि आपके खिलाफ किसी भी प्रकार का मुकदमा रजिस्टर्ड कराया जा सकता है। हो सकता है कि अपहरण या अन्य किसी सेक्शन के अंदर भी जो गंभीर से गंभीर सेक्शन हो सकता है, उस सेक्शन में आपको आपके खिलाफ एफआईआर रजिस्टर्ड कराया जा सकता है और उसके नतीजे आपके लिए काफ़ी गंभीर हो सकते हैं। तो इससे बचने के लिए आपके पास रास्ता यह है कि सबसे पहला जो सरल रास्ता यह है कि जैसे विवाह हो जाए और आपके हाथ में Marriage registration सर्टिफिकेट आ जाए, उसके बाद से आप खुद ही घर वालों को फ़ोन कर लें या फिर व्हाट्सएप के माध्यम से सर्टिफिकेट सेंड कर दें और सेंड करने के बाद से आप उनको इन्फॉर्म कर दें कि आप दोनों ने विवाह कर लिया, आप दोनों सुरक्षित हैं और आप एक दूसरे के साथ खुश हैं। अगर आपको लगता है कि इससे भी बात नहीं बन पा रही है तो आप फ़ोन पे बात कर लें, फ़ोन पर बात करके भी आप सूचना दे सकते हैं। लेकिन कई बार इस तरह जब आप करते हैं तो पुलिस को किसी भी प्रकार की सूचना नहीं जाती है। इसके लिए जो प्रक्रिया अपनाई जाती है वह होती है नोटिस भेजने की। इसमें ऑफिशियली लीला के माध्यम से भी आप नोटिस भिजवा सकते हैं, चाहे आपने शादी गाजियाबाद से की हो या दिल्ली से की हो। हमारे पास नोटिस भेजने की प्रक्रिया होती है जिसमें हम एक पूरा विवरण तैयार करते हैं और उसको पुलिस के पास में, लड़की के परिवार के पास में और लड़के के परिवार के पास में भेजा जाता है, जिसमें यह बताया जाता है, एक एडवोकेट के माध्यम से भेजा जाता है और उसमें यह बताया जाता है कि आप दोनों ले दोनों ने आप दोनों ने लड़का और लड़की, आप दोनों ने शादी कर लिया है और इस दिन इस तारीख को शादी किया है, इस कोर्ट से शादी किया है, उसका सर्टिफिकेट भी संलग्न किया जाता है। तो एक ऑफिशियल जानकारी एडवोकेट के माध्यम से भेजी जाती है, जिससे कि परिवार वालों को ऑफिशियली मालूम चल जाता है कि आप दोनों मैरिड हैं। उसका काफ़ी सीरियस वैल्यू भी होता है, क्योंकि एक एडवोकेट जब किसी डॉक्यूमेंट को एक नोटिस के तौर पर भेजते हैं तो उसकी काफ़ी वैल्यू बढ़ जाती है और घर वाले भी या पुलिस भी बहुत सीरियसली लेती है। और यदि उनको संपर्क करना होता है तो एडवोकेट से भी संपर्क करते हैं और संपर्क करके वो पूरी जानकारी ले लेते हैं। तो यदि आपको चाहिए कि आप चाहते हैं कि आप अपनी शादी की जो नोटिस है, शादी की जो खबर है, वो आप अपने घर वालों को पहुंचाना चाहते हैं, तो आप लीला के माध्यम से कर सकते हैं, चाहे आपकी शादी गाज़ियाबाद से हुई हो या दिल्ली से हुई हो, कहीं से भी हुई हो, यह नोटिस लीला के माध्यम से भेजा जा सकता है। एक और ख़ास बात जो मैं आपको बताऊंगा कि दोस्तों, अगर आप ये सोचते हैं कि शादी के बाद आप इन्फॉर्म ना करें और छिप करके कहीं पर भी रहें, चाहे आपने लीगली शादी क्यों ना किया हो, फिर भी एक तरीके से उसे संदिग्ध माना जाएगा, एक तरीके से उसे माना जाएगा कि कुछ ऐसा है जो आप छिपाने की कोशिश कर रहे हैं। इसलिए यह ज़रूरी है कि आप जब भी शादी कर लें, आप घर वाले को ज़रूर इन्फॉर्म करें। तो दोस्तों, आपने ये तो समझ लिया कि आप हमारे पास से नोटिस भेजा जाता है। अगर आपको नोटिस भेजने की प्रक्रिया के बारे में जानना है, भले ही आपकी शादी हो चुकी हो या होने वाली हो, तो आप लीला के हेल्पलाइन नंबर पे मंडे टू सैटरडे आप double eight double zero triple four triple five पर बात कर लें। उस नंबर पर बात करके आप बता सकते हैं कि आपको नोटिस भिजवाना है, या फिर जब भी आप शादी के लिए बुकिंग कराएं उस वक्त भी आप कह सकते हैं कि आपको नोटिस भिजवाना है। इसके लिए एडिशनल चार्जेस होते हैं जो शादी के फ़ीस के अलावा होते हैं। जब भी आप फ़ोन पे बात करेंगे तो उसके बारे में आपको निश्चित रूप से बता दिया जाएगा। अगर आपके पास कोई अन्य विषय हो और आप चाहते हो कि उस विषय पे वीडियो बने तो आप हमें बताएं, निश्चित रूप से उस पर भी वीडियो बनाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।